हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPSI का जो रिजल्ट है वो अभी तक क्यों नहीं आया है और आपका जो डिले हो रहा है वो क्यों हो रहा है। इस वीडियो में हम ये भी बात करेंगे कि जिन कैंडिडेटों के जो मैं नंबर बताऊंगा उनके आसपास है, कट ऑफ के आसपास है, तो फिजिकल, फिजिकल की यानी कि पीटी की तैयारी आपकी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए और आपका रिजल्ट जो है कब तक आ सकता है। इस वीडियो में हम इन चीज़, इन सभी चीज़ों पर चर्चा करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हम ऑफिशियल वेबसाइट पर और कल की डेट में इसमें दो नोटिफिकेशन जो है अपलोड किए, किए गए हैं और UPSI से रिलेटेड इन दोनों नोटिस में से कोई भी नोटिस नहीं है। तो आखिर UPSI का जो रिज़ल्ट है वो कब आएगा और कैसे आएगा? अगर मैं बात करता हूँ रिज़ल्ट के बारे में तो UPSI का जो आपका रिज़ल्ट है अभी उस पर जो है वाद विवाद हो रहे हैं कोर्ट के अंदर कि जो आप सभी को पता है कि बहुत से कैंडिडेटों के 140 प्लस मार्क्स आ गए हैं इसके अंदर, और 140 प्लस मार्क्स का मतलब है कि वो आपकी कितनी भी कट ऑफ लग जाए तो वो आपके पास ही होंगे वो जो कैंडिडेट हैं। तो अब जो भर्ती बोर्ड है वो ये एनालाइज कर रहा है कि ये जो 140 प्लस कैंडिडेट हैं, 140 प्लस सवाल सॉल्व करने वाले कैंडिडेट हैं, ये रियल कैंडिडेट हैं या फिर फेक कैंडिडेट हैं। क्योंकि अगर एक बार आपका रिजल्ट आ जाता है और इस चीज़ पे एनालिसिस नहीं हो पाता है कि ये 140 प्लस वाले रियल कैंडिडेट हैं या फेक कैंडिडेट हैं, और एक बार रिजल्ट में इसका ना, इन, इनका नाम आ जाता है और ये पास हो जाते हैं और पीटी के लिए चले जाते हैं, तो फिर भर्ती बोर्ड इनको रोक नहीं सकता। अगर रोक सकता है तो ये रिजल्ट के अंदर ही इन कैंडिडेटों को रोक सकता है। अगर रिजल्ट में इनका नाम आ गया तो फिर इनको बाकी की जो भर्ती परीक्षा प्रक्रिया है उनके अंदर इनको रोका नहीं जा सकता और ये नौकरी ले लेंगे। तो इसलिए आपका जो रिज़ल्ट है वो डिले हो रहा है, वरना अभी तक आपका जो रिज़ल्ट है वो आ जाना चाहिए था। लेकिन इस मंथ के अंदर यानी कि अप्रैल मंथ के अंदर आपका रिज़ल्ट जो है वो 100% चांस है कि आपका जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि जो भर्ती बोर्ड है वो भी निरंतर इस पर सुनवाई कर रहे हैं कि 140 प्लस जो कैंडिडेट हैं यानी कि मार्क्स जिनके क्वेश्चन राइट हैं उनका क्या क्या करना है। क्योंकि आप सभी भी जानते हैं कि मैथ में, रीजनिंग में और हिंदी में नंबर ला सकते हैं, लेकिन जो इसके अंदर मूल विधि था उसके अंदर 40 में से 40 मार्क्स नहीं ला, लाए जा सकते। लेकिन बहुत से कैंडिडेटों के मूल विधि के अंदर भी 140 सॉरी 40 प्लस 40 प्लस सवाल जो हैं वो राइट हैं, जो कि बहुत ही बड़ी उपलब्धि है उन कैंडिडेटों के लिए। अब वो कैंडिडेट रियल हैं कि फेक हैं, उन्हीं सभी की एनालिसिस के लिए भर्ती प्रक्रिया में थोड़ा सा डिले हो रहा है और आपके रिजल्ट के अंदर थोड़ी सी लेट लतीफ़ी देखने के लिए मिल रही है। जैसे ही ये 140 सवाल प्लस जो कैंडिडेट हैं इनका मामला जो क्लियर होगा, उसी वीक में आपका रिजल्ट जो है वो जारी कर दिया जाएगा। क्योंकि बहुत से रियल कैंडिडेट भी हो सकते हैं कि उनके 140 प्लस सवाल ठीक हों, और बहुत से फेक कैंडिडेट भी हो सकते हैं जिनका जो है इतने सवाल जो है किसी और तरीके से ठीक आए हों। तो भर्ती बोर्ड जो है वो उसको एनालाइज करेगा कि रियल कैंडिडेट है तो उनके साथ धोखा ना हो और जो फेक कैंडिडेट है तो उनको फ़ायदा ना हो। इस वजह से आपका जो है जो रिजल्ट जो है लेट हो रहा है। और कट ऑफ की वीडियो अगर मैं बात करता हूँ तो कट ऑफ की वीडियो मैंने बना दी है पहले ही। अगर आपको आपके मार्क्स जो हैं, आपके सवाल जो हैं उसके लमसम आपके राइट सवाल हैं तो आप पीटी की तैयारी करते रहिए, फिजिकल की तैयारी करते रहिए। जितना भी आपको टाइम मिलता है उतना आपके लिए फ़ायदा है, क्योंकि ये ऐसा तो है नहीं कि फिजिकल आपका दो दिन के अंदर आप एकदम फिट हो जाएंगे। फिजिकल में आपको फिट होने के लिए आपको टाइम लगता है और टाइम आपको जब भी मिलेगा जब आपका रिजल्ट में देरी होगी, क्योंकि एक बार अगर रिजल्ट आपका पब्लिश कर दिया गया तो उसके बाद आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, यानी कि एक मंथ के अंदर आपका DVPST दोनों ही करा लिया जाएगा। तो डिले के अंदर होने के ये बहुत बड़े चांसेस हैं कि आपका, इसलिए जो आपका रिजल्ट है वो डिले हो रहा है। और हम आशा है कि अप्रैल के अंदर आपका रिजल्ट जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा। तो जब तक आप चैनल के साथ जुड़े रहिए, जैसे ही रिजल्ट के बारे में कोई अपडेट आती है तो मैं आपको सूचित कर दूंगा। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.